रेडी, रेडी, स्टार्ट, वाद तथ्ये, उच्चितम न्यायाले के एक खंड पीठ ने इस मामले को संविधान के अनुछेद 233 के निर्वाचन हेतु ब्रहद पीठ के लिए संदर्भित किया था जिसमें समान प्रस्ण होने के कारण अन्य रिट याचिकाओं, सिविल अपीलों, एस एल पी और अनेक अंतरित मामलों को भी लेकर यह निर्णे दिया गया इन मामलों में मुख्य बिचारणिये प्रस्ण था कि अनुछेद 233 के अंतरगत जिला नियाधीस के रूप में नियुक्ती हेतु अनिवारिये योग्यता क्या होनी चाहिए और बार से प्रत्यक्स चैन के लिए आरक्षित सीटों पर क्या राज्ये नियाईक सेवा के सदस्ये नियुक्ती हेतु दावा कर सकते हैं इन मामलों में याचीगन का एक समहु अपने अपने राज्ये में नियाईक सेवा में हैं जिन्होंने दावा किया था कि यदि वे नियाईक सेवा में नियुक्त होने से पूर्व अधिवक्ता के रूप में साथ वर्ष के व्यवशाय का अनुभव करते थे तब बे केंद्र या राज्ये की नियाईक सेवा में रहते हुए भी बार से प्रत्यक्स चैन की प्रक्रिया भाग लेने हेतु योग्य हैं याचि का करताओं ने साथ वर्ष का नियाईक सेवा का अनुभव रखने वाले याचियों की भी एक स्रेणी है जो अनुछेद 232 के अंतरगत नियुक्ती हेतु योग्य होने का दावा कर रहा है तीसरे स्रेणी के बे याचि का करता भी ऐसे ही दावा कर रहे हैं जिन्होंने अपना अधिवक्ता व्यवशाय और नियाईक सेवा की अब्धी दोनों मिलाकर साथ वर्ष का अनुभव रखते हैं याचि का करताओं की और से विजय कुमार मिस्रा और एक अन्ये वनाम उच्च नियायाले पटना और अन्ये दोहजार सोले नो एस सी सी 2013 के मामले में उच्चतम नियायाले के द्वारा किये गए निरने को भी आधार बनाया गया जिसमें निरनित किया गया है कि अनुचेद 232 के अंतरगत प्रतिबंध केबल केंद्र या राज्य सरकार में नियुक्ति को लेकर है नेकी नियुक्ति प्रक्रिया में भाग लेने पर और यदि केंद्र राज्य के न्याईक सेवा में नियुक्ति ब्यक्ति नियुक्ति प्रक्रिया में भाग लेकर चैनित हो जाता है तब वहे अपना त्यागपत्र देकर नई सेबा को जोइन कर सकता है दूसरी तरप विभिन उच्च न्यायालों एबं जिला न्यायालों में प्रेक्टिस कर रहे याचिका करताओं की और से तरक किया गया की अनुच्चेद 232 के अंतरगत केवल बार के प्रेक्टिस नर्स को ही नियुक्त किया जा सकता है और इसमें न्यायिक सेबा के अधिकारियों को सामिल नहीं किया जा सकता है विशेशकर तब जबकी All India Judges Association बनाम भारत संग 2010-15 SEC 170 के मामले में बार के अरिवक्ताओं न्यायिक सेबा के सदस्यों एवं पदोनती से भरे जाने वाले जिला न्यायधीस के पदों के लिए कोटा नियत किया जा चुका है प्राम